चलिए चार तरह के सेंटेंस और इनको चेंज करने के रूल समझ लेते हैं कि कैसे चेंज होगा। अगर सेंटेंस सीधा वर्ब से शुरू हो, सीधा वर्ब से शुरू हो तो उसका हम passive voice कैसे चेंज करेंगे। तो भाई उसका passive voice चेंज करने के लिए सीधा सा रूल बनता है कि सबसे पहले हम लगाएंगे लेट, उसके बाद लगाएंगे फिर object, let plus object plus be plus verb की third form, let plus object plus be plus verb की थर्ड फॉर्म। अगर हमारा सब्जेक्ट सेंटेंस सीधा वर्ब से शुरू हो, यानी कहने का मतलब यह है कि अगर सेंटेंस सीधा वर्ब से शुरू होता है तो हम उसका passive voice लेट से शुरू करते हैं। अब इसका अगर हमें पैसिव बनाना हो तो इसका पैसिव बन जाएगा let this game, this game be watch की थर्ड फॉर्म वॉच्ड। तो बहुत ही आसान कि अगर कोई भी सेंटेंस हमारा वर्ब मेन वर्ब से शुरू होता है तो उसका पैसिव हम बनाएंगे किससे, लेट से। Let this game, sorry, let this game be watched. आगे आते हैं दूसरे सेंटेंस पे, टेक एक्सरसाइज रेगुलरली। ये भाई सलाह दी जा रही है, शुरू तो हो रहा है वर्ब से ही, लेकिन इसमें क्या कहा जा रहा है, इसमें दी जा रही है सलाह कि भाई आपको डेली या नियमित रूप से व्यायाम करना चाहिए। तो अगर इस तरह का सेंटेंस आता है कि अगर कोई भी, ए, सलाह दी जाए तो वहां पर हम यूज करते हैं should be का। किसका यूज करेंगे, should be का। तो यहां पर जो हमारा बनेगा ये हो जाएगा हमारा सब्जेक्ट प्लस उसके बाद should be, subject plus should be plus verb की third form, subject plus should be plus verb की थर्ड फॉर्म। अब अगर हमें ये चेंज करना हो तो क्या हो जाएगा, यहां पर यही हमारा सब्जेक्ट था तो ये हो जाएगा exercise, exercise should be, should be, take की थर्ड फॉर्म क्या होनी चाहिए, टेकन रेगुलरली। यहां देखिए सेंटेंस में कि अगर सेंटेंस में कोई भी सलाह दी जाएगी तो वहां पर हम इस रूल का यूज करेंगे कि subject plus should be plus verb की थर्ड फॉर्म। तो सलाह है तो जो भी हमारा सब्जेक्ट दिया रहेगा उस सब्जेक्ट लिखेंगे, उसके बाद should be का यूज करेंगे, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म, भी मेन वर्ब तो यही था ना, तो ये हो गया थर्ड फॉर्म, और उसके बाद should be के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म, और उसके बाद जो भी हमारा एक्स्ट्रा वर्ड्स होंगे उनका हम यूज करेंगे। आगे आते हैं स्टैंड अप फॉर प्रेयर। अब ये सेंटेंस देखो तो इस सेंटेंस में ऑर्डर दिया जा रहा है, तो अगर सेंटेंस में ऑर्डर दिया जाएगा तो इसका मतलब क्या हो जाएगा कि अगर ऑर्डर दिया जाता है तो वहां पर हम कह देंगे यू आर ऑर्डर्ड टू। यहां पर जब भी इस तरह के सेंटेंस आए और सेंटेंस को आपको पढ़ने से लगे कि हाँ आपको यह ऑर्डर दिया जा रहा है या फिर आपको सुझाव दिया जा रहा है, तो वहां पर क्या करेंगे आप, वहां पर यू आर एडवाइज्ड टू या फिर यू आर ऑर्डर टू का यूज करेंगे। तो यहां पर हो जाएगा you are ordered to, you are ordered to, और बाकी जैसा सेंटेंस होगा उसी तरह से आप सेंटेंस को लिख देंगे तो हो जाएगा stand up for prayer, stand up for prayer. Sentence देखिए बहुत ही आसान था कि अगर आपको ये सेंटेंस समझ में आ जाए, सेंटेंस पढ़ के आप मीनिंग निकाल लीजिए पहले और समझ लीजिए कि सेंटेंस किस तरह का है। भाई sentence stand stand for the prayer यानी प्रार्थना के लिए खड़े हो जाइए, तो ये चीज होगा, ये ऑर्डर ही तो है। तो अगर कोई भी ऑर्डर वाले सेंटेंस आते हैं तो उसके पहले आप अगर ऑर्डर है या सलाह है तो आप अगर सलाह होगा तो लगाएंगे यू आर एडवाइज्ड टू, बाकी जैसा भी एक्टिव हमारा होगा पूरा का पूरा सेंटेंस लिख देंगे। लेकिन अगर ऑर्डर हुआ तो लिखेंगे यू आर ऑर्डर टू और उसके बाद फिर जैसा भी सेंटेंस होगा उस तरह सेंटेंस लगाएंगे। जरूरी नहीं कि हर जगह पर हम बाई ऑब्जेक्ट का यूज करें। चलिए लास्ट सेंटेंस देखते हैं और आपको करना भी चाहिए, please subscribe to Shravan Guruji. अब ये सेंटेंस किस तरह का है भाई, रिक्वेस्ट ही तो है। अगर प्लीज लग गया सेंटेंस में तो इसका मतलब क्या है कि ये रिक्वेस्ट है। तो अगर रिक्वेस्ट होता है तो इसका passive voice कैसे बनेंगे, इसका passive voice बनेगा कि अगर प्लीज आता है तो हो जाएगा you are requested to subscribe to Shravan Guruji. अब you are requested to subscribe to Shravan Guruji. भाई अब तो चैनल का नाम आ गया, अगर आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं फिर से एक बार कह दे रहा हूं, प्लीज सब्सक्राइब टू श्रवण गुरुजी, या फिर passive voice में कहूं you are requested to subscribe to Shravan Guruji. तो यहां पर आप लोगों को समझ में आ गया होगा और चैनल भी आप लोगों ने सब्सक्राइब कर लिया होगा। तो चलिए कुछ रूल्स और देख लेते हैं थोड़े से कि अगर सेंटेंस लेट से शुरू होगा तो क्या करेंगे। अगर सेंटेंस हमारा इस तरह से हो, सेंटेंस लेट से शुरू हो और शुरुआत हो let him play his game, तो इसका जब हम इस तरह के फॉर्मेट बनते हैं तो उसका हम पैसिव जब भी बनाते हैं तो वो हो जाता है हमारा लेट, और उसके बाद फिर जो ऑब्जेक्ट रहेगा उसको हम यहाँ लिखेंगे, और फिर फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म, फिर बाई जो भी ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट होगा उसका हम ऑब्जेक्ट बनाएंगे। अब यहाँ पर देख लेते हैं, अगर हम इसको चेंज करना हो तो हो जाएगा let this game.
Let this game be, play की third form played by him, ये हो गया। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, सेंटेंस में मेन वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट तो होता ही नहीं। अगर ऑब्जेक्ट ना हुआ तो क्या करते हैं, देखते हैं ये सेंटेंस। अगर सेंटेंस में ऐसा होता है कि अगर मेन वर्ब के बाद let us लाई और लाई के बाद फिर ऑब्जेक्ट ना होता तो हम इसको हम किस तरह से चेंज करते हैं। तो ये चेंज करने का तरीका ये होता है कि अगर इस तरह के सेंटेंस आते हैं और मेन वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट ना हो तो वहां पर हम यूज करते हैं it is suggested का। तो ये हो जाएगा it is suggested, S U double G E S T E D U, it is suggested. अब it is suggested के बाद फिर यूज होगा दैट का, और अब हम चेंज करेंगे इसको पैसिव में कन्वर्ट करने का सिलसिला जैसा भी होता है। तो यहाँ पर हो जाएगा, यहाँ पर हो जाए अस, तो अस का हो जाएगा वी, और वी के बाद फिर लगाएंगे शुड, वी के बाद यूज होगा शुड का, फिर we should lie, we should lie for a while, for a while. अब सेंटेंस को देखिए, लैपटॉप देखना पड़ता है बार बार कि, अ, सही चल रहा है सेंटेंस या नहीं चल रहा है। यहाँ पर क्या है कि सेंटेंस क्या बनता है, let us lie for a while. यहाँ पर क्या होता है कि it is suggested, जब भी सेंटेंस आए, अगर सेंटेंस में पहले ये वाला समझ लेते हैं कि अगर सेंटेंस सीधा सीधा दिया और लेट से शुरू हो और सब्जेक्ट भी हो उसमें और ऑब्जेक्ट भी हो, तो वहां पर हम क्या करते हैं कि जो हमारा ये वाला ऑब्जेक्ट होगा वो यहाँ चला आएगा और ये जो हिम होगा ये यहाँ पर चेंज हो जाएगा बाय हिम में। लेकिन अगर हमें ऐसा दिया जाए सेंटेंस कि अगर ऑब्जेक्ट हो ही ना, तो हम कैसे चेंज करेंगे लेट वाले सेंटेंस के अगर ऑब्जेक्ट नहीं होता है तो वहां पर हम एक चीज ये बढ़ा के लिखेंगे it is suggested और उसके बाद यूज करेंगे दैट का, it is suggested that, ऐसा सुझाव दिया जाता है कि। अब यहां पर हो गया, हम अस को सब्जेक्ट में बना लिए, वी हो गया, उसके बाद ये बढ़ा देंगे शुड, उसके बाद हो गया S H O U L D, we should lie for a while. जैसे लिखा है सेंटेंस वैसे ही लिख देंगे, केवल करना क्या है, it is suggested that, और उसके बाद इसका सब्जेक्ट बना, सब्जेक्टिव केस लिखा गया, उसके बाद शुड का यूज और बाकी जैसे सेंटेंस था उसी तरह से सेंटेंस को नोट कर दिया गया। तो ये हो गया भैया passive voice करने का, बहुत ही आसान तरीके से हो सकता है, बस थोड़ी सी प्रैक्टिस की जरूरत है। और अगर आप लोगों ने अभी तक ये प्रैक्टिस नहीं किया है तो प्रैक्टिस कर लीजिए, और क्योंकि एग्जाम के अब ज़्यादा दिन नहीं है, एक बहुत ही जल्द एक वीडियो आने वाली है स्ट्रेटेजी बताने के लिए कि किस तरह से आप, आप इन दो से ढाई महीनों में आप यूपी बोर्ड में अच्छे मार्क्स गेन कर सकते हैं। तो चैनल पर हमारे साथ बने रहिए, वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिए। अभी इसमें इंट्रोगेटिव के कुछ रूल रह गए हैं तो वो मैं बताऊंगा आपको अपने अगले वीडियो में, लेकिन और इसलिए क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, अभी बहुत सी चीज़ें प्रैक्टिस में करनी बाकी हैं, तो कुछ नए सेंटेंसेस के साथ और कुछ नए इंट्रोगेटिव के रूल्स के साथ फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।